नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर्स के बारे में। तो ये सबसे कॉमन फ्रैक्चर देखा जाता है बच्चों में पाँच और सात साल की उम्र के करीब, और ये होता है after a fall on an outstretched hand. Diagnosis usually होता है बच्चा हाथ पकड़ के आता है, elbow के वहाँ स्वेलिंग होती है, प्लेन रेडियोग्राफ्स एक्सरे से दिख जाता है फ्रैक्चर। ट्रीटमेंट यूजुअली होता है क्लोज्ड रिडक्शन अंडर एनेस्थीसिया और परक्यूटेनियस पिनिंग, पिन डाल देते हैं एनेस्थीसिया दे के बच्चों को। अर्जेंसी डिपेंड करती है कि हैंड में पल्सेशन वगैरह नॉर्मल है कि नहीं। न्यूरोवैस्कुलर examination बहुत ज़रूरी होता है इन पेशेंट्स में। तो अगर एपिडेमियोलॉजी देखें तो इंसिडेंस देखें तो एक्सटेंशन टाइप इंजरी ज़्यादा कॉमन है 95 टू 98% चिल्ड्रन में। Flexion type injury less common है, लेस देन 5% चिल्ड्रन में। डेमोग्राफिक्स देखें तो ये मोस्ट कॉमनली होता है फाइव टू सेवन ईयर के बच्चों में, और मेल फीमेल का इंसिडेंस लगभग सिमिलर है। Pathophysiology देखें, मैकेनिज्म ऑफ इंजरी होती है fall on an outstretched extremity. खेलने के टाइम जब बच्चा गिरता है तो अपना हाथ आगे करता है अपनी फॉल बचाने के लिए और ये फ्रैक्चर हो जाता है। एसोसिएटेड इंजरीज इन बच्चों में गौर से देखनी चाहिए क्योंकि ये काफ़ी कॉमन है। न्यूरोप्रैक्सिया या नर्व इंजरी हो सकती है एंटीरियर इंटरोशियस नर्व को। ये सबसे कॉमन नर्व इंजरी दिखती है सुप्राकॉन्डिलर फ्रैक्चर्स में। रेडियल नर्व पाल्सी भी हो सकती है, ये सेकंड मोस्ट कॉमन न्यूरोप्रैक्सिया है, क्लोज सेकंड, मतलब लगभग इंसिडेंस सिमिलर है। अल्ना नर्व पाल्सी देखी जाती है फ्लेक्शन टाइप इंजरी पैटर्न्स में। तो जो सब केसेस होते हैं न्यूरोप्रैक्सिया के फॉलोइंग दिस फ्रैक्चर, वो रिजॉल्व हो जाते हैं अपने आप स्पॉन्टेनियसली विद टाइम। और ज़्यादा डायग्नोस्टिक स्टडी न्यूरोप्रैक्सिया के लिए एक्यूट सेटिंग में करने की ज़रूरत नहीं है। वैस्कुलर इंजरी हो सकती है फाइव टू सेवनटीन परसेंट केसेस में। रिच कोलैटरल सर्कुलेशन मेंटेन कर सकती है सर्कुलेशन डिस्पाइट वैस्कुलर इंजरी, और सेम साइड पे डिस्टल रेडियस फ्रैक्चर्स भी देखे गए हैं।
एनाटमी अगर देखें तो ossification centre elbow का समझना जरूरी है। Age of ossification appearance and age of fusion, ये दो इंडिपेंडेंट इवेंट्स है, वो डिफरेंशिएट होने चाहिए। तो इंटरनल या medial epicondyle apophysis ossifies and appears at age 6 years, fuses at age 17 years, it is the last to fuse. एक साल का वेरिएशन होता है लड़के और लड़कियों में। बाकी का भी अगर आप देखें, ये टेबल है, इसमें आपको सब समझ जाएगा। कैपिटुलम का year at ossification appears on x-ray at 1 year, fusion 12 साल पे, रेडियल हेड 4 साल पे अपीयर होता है, फ्यूजन 15 साल पे, मीडियल एपिकॉन्डाइल 6 साल पे अपीयर होता है, फ्यूजन 17 साल पे, ट्रोक्लिया 8 साल पे अपीयर होता है, फ्यूजन 12 साल पे, ओलेक्रेनॉन 10 साल पे अपीयर होता है और फ्यूजन 15 साल पे, लैटरल एपिकॉन्डाइल 12 साल पे अपीयर होता है और फ्यूजन भी 12 साल में ही हो जाती है। अगर क्लासिफिकेशन देखें इसकी तो Gartland classification सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। तो टाइप 1 फ्रैक्चर होता है non displace. Subtle medial combination हो सकती है जो elbow को वारस में ले जा सकती है, तो टेक्निकली ये टाइप 1 फ्रैक्चर नहीं होता है, इसका हमें ध्यान देना चाहिए ऐसे फ्रैक्चर्स का। इसे कास्ट में या प्लास्टर में ट्रीट करते हैं 3 से 4 हफ्ते और एक्सरेज हर हफ्ते करते हैं देखने को कि रिडक्शन स्लिप नहीं हो रही या elbow वारस में नहीं जा रहा। टाइप 2 होता है displace fracture in one plane, posterior cortex और पोस्टीरियर पेरियोस्टियल हिंज इंटैक्ट होता है, डिफॉर्मिटी सिर्फ सैजिटल प्लेन में होती है। इसे क्लोज रिडक्शन और पिनिंग से ट्रीट करते हैं। टाइप 3 होता है डिस्प्लेस्ड इन 2 और 3 प्लेन्स, इसे क्लोज रिडक्शन पिनिंग से ट्रीट करते हैं या अगर रिडक्शन ठीक नहीं आए तो ओपन रिडक्शन और पिनिंग करते हैं। टाइप 4 होता है complete periosteal disruption, periosteum hinge टूट जाता है और इंस्टेबिलिटी होती है फ्लेक्शन और एक्सटेंशन में। डायग्नोसिस होता है examination अंडर एनेस्थीसिया में ड्यूरिंग सर्जरी। इसे क्लोज रिडक्शन पिनिंग आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा करके ओपन रिडक्शन और पिनिंग लगती है इसमें। फिर मीडियल कॉम्बिनेशन वाले फ्रैक्चर्स होते हैं, कोलैप्स होता है मीडियम कॉलम का, लॉस ऑफ बोमेन्स एंगल होता है, वारस मालयूनियन होता है, क्लासिक गन स्टॉक डिफॉर्मिटी बन सकती है।
ये एसोसिएटेड सैजिटल प्लेन डिफॉर्मिटी कभी होती है कभी नहीं होती है। इसे भी क्लोज रिडक्शन और पिनिंग से करते हैं और इसमें सिग्निफिकेंट वाल्गस फोर्स लगता है टू रिड्यूस द फ्रैक्चर. फिर flexion type injury है जिसका मैकेनिज्म होता है fall on the olecranon elbow पे। इसे भी क्लोज रिडक्शन और पिनिंग करते हैं, बट इसमें काफ़ी केसेस में ओपन रिडक्शन करना पड़ता है, क्लोज रिडक्शन सक्सेसफुल नहीं होता है। तो आज का एपिसोड यहीं ख़त्म हो रहा है। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे प्रेजेंटेशन के बारे में, इमेजिंग के बारे में और नॉन ऑपरेटिव और ऑपरेटिव ट्रीटमेंट के बारे में। तो हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको पसंद आया तो फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करिए। Thank you.